नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ परवीन शेख। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पर चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
और सबसे पहले नजर डालते हैं आज की टॉप हेडलाइंस पर। Sunita Kejriwal की ईडी और बीजेपी को चुनौती, बोली ऐसी सलाखें नहीं जो Arvind Kejriwal को ज्यादा दिन अंदर रख सकें। दिल्ली में आपके खिलाफ बीजेपी का विरोध प्रदर्शन, केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने केजरीवाल पर बोला हमला, कहा सीएम पद से जल्द दें इस्तीफा। लोकसभा चुनाव से पहले हिमाचल की कांग्रेस सरकार को लगा जोरदार झटका, छह बागी विधायकों सहित तीन निर्दलीय बीजेपी में शामिल। पंजाब की आप सरकार की बड़ी मुश्किलें, Sangrur में जहरीली शराब पीने से मरने वालों का बड़ा आंकड़ा, दस दस रुपए में खुले में बिकती है शराब। कैश के बदले सवाल पूछने के मामले में TMC नेता महुआ मोइत्रा की बड़ी मुश्किलें, सीबीआई ने मोइत्रा के कई ठिकानों पर की छापेमारी। और खबरों में सबसे पहले बात ईडी के शिकंजे में फंसे केजरीवाल की। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी के बाद हर किसी के मन में सवाल यही है कि अब सरकार की बागडोर कौन संभालेगा। आम आदमी पार्टी का साफ कहना है कि सीएम केजरीवाल जेल से सरकार चलाएंगे। हालांकि केजरीवाल पर ईडी एक्शन के बाद जिस तरह से उनकी पत्नी Sunita Kejriwal ने मोर्चा संभाला है वो बेहद अहम माना जा रहा है और वो जिस तरह से सीएम की कुर्सी पर बैठी नजर आई उससे साफ है कि अब Sunita Kejriwal ही दिल्ली की सीएम है। सुनीता ने पहले ट्वीट के जरिए सीधे पीएम मोदी पर निशाना साधा तो आज वीडियो जारी करके दिल्ली की जनता को भी संबोधित किया। डॉक्टर साहब, क्या मायने निकाले जाएं, क्या सियासी संदेश देने की कोशिश?
देखिए, जिस वीडियो का आपने जिक्र किया उस वीडियो में साफ-साफ दिख रहा है कि जिस कुर्सी के ऊपर Arvind Kejriwal बैठा करते थे, ठीक उसी कुर्सी पे आज Sunita Kejriwal उनकी धर्मपत्नी बैठी हुई है। तो राजनीति तो इशारों में चलती है। चीफ मिनिस्टर के दफ्तर में घुस के चीफ मिनिस्टर की कुर्सी पे कोई बैठा है तो महत्व तो कुर्सी की ही होती है। तो Sunita Kejriwal वो बैठ गई। ये केजरीवाल ने अपने ही पार्टी के नेताओं को कितना बड़ा धोखा, कितना बड़ा फरेब किया है उनके साथ।
कहा सब लोगों को तैयार करके रखा कि जेल से चलेगी सरकार, जेल से चलेगी सरकार, और लीजिए आज ही बॉम्ब जो है इन्होंने फोड़ दिया। मातम पसरा हुआ है। चार पांच आम आदमी पार्टी के नेता जो मुख्यमंत्री बनने का सपना देख रहे थे कि they also no कि टेक्निकली वो पॉसिबल नहीं है कि कोई शख्स जेल के अंदर बैठा रहे, किसी न किसी को तो मुख्यमंत्री बनाना पड़ेगा। हिंट एक और है, केजरीवाल को एक घंटे के लिए अपनी लीगल टीम और दो व्यक्ति अपने हिसाब से जो वो नाम दे सकते हैं कि वो आकर के मिल सकते हैं, तो दो लीगल जो वकील है वो तो मिलेंगी ही, लेकिन दो चुने हुए व्यक्ति केजरीवाल के द्वारा, वो मालूम है कौन है? कोई नेता नहीं, कोई आतिशी नहीं, कोई गोपाल राय नहीं, कोई सौरभ भारद्वाज नहीं, एक उनकी पत्नी है और दूसरा उसका जो पीएस है, जो पीए है, विभव। तो आप समझिए कि सारा संदेश, सारी प्लानिंग, सारा कुछ केजरीवाल अपने दिमाग में रखा हुआ था। और रोज, आज तो शुरुआत है, Sunita Kejriwal रोज अगले छह दिन तक वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगी और जब इन्हें तिहाड़ भेजा जाएगा ईडी कस्टडी से, जब न्यायिक हिरासत में कोर्ट इन्हें भेजने के बाद, तब तो वो तिहाड़ जेल के अंदर रहेंगे, तब Sunita Kejriwal को मुख्यमंत्री बनाया जाएगा। ये साफ-साफ दिख रहा है। ऐसे मैं नहीं कहता कि हिंदुस्तान की राजनीति का नटवर लाल है केजरीवाल।
तो इधर दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी के खिलाफ आज आम आदमी पार्टी ने देश भर में विरोध प्रदर्शन किया। दिल्ली के शहीदी पार्क से लेकर हरियाणा, पंजाब, राजस्थान और कई राज्यों में विरोध प्रदर्शन हुआ। आम आदमी पार्टी का कहना है कि सीएम की गिरफ्तारी गैरकानूनी है और राजनीति से प्रेरित है। लोकसभा चुनाव से पहले Arvind Kejriwal को गिरफ्तार किए जाने के बाद तमाम विपक्षी दल बीजेपी पर हमलावर हैं। जहां एक तरफ आप विरोध प्रदर्शन कर रही है, वहीं बीजेपी ने भी राजघाट पर जमा होकर करप्शन के खिलाफ धरना प्रदर्शन दिया। बीजेपी नेता अनुराग ठाकुर ने केजरीवाल से जल्द इस्तीफा देने की मांग की है। तो क्या वाकई में दबाव बना पाएगी बीजेपी?
देखिए, दबाव क्या है, अब तो यही होना ही है, उसको इस्तीफा देना ही है। जेल से कोई सरकार चला सकता है? आउट ऑफ their mind ये इस तरह की बातें कहना भी बेवकूफी है। लेकिन तीन चार चीजें हुई है जिसको समझना जरूरी है। केजरीवाल ये सोच के गया था कि मैं अगर जेल जाऊंगा तो केजरीवाल अपने आप को जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी से कम नहीं समझता है कि जनता उन्माद होगा, सारे लोग बाहर आ जाएंगे, ये प्रोटेस्ट होगा, वो प्रोटेस्ट होगा। चंद आम आदमी पार्टी कार्यकर्ता के सारे लोग खुश हैं कि ठीक गया।
पंजाब में कुछ, क्योंकि वहां पे उसकी सरकार है तो वहां पे प्रोटेस्ट हो रहा है। बाकी इसने तो कहा था कि पूरे देशव्यापी, यही घोषणा इन्होंने की थी ना कि देश भर में केजरीवाल के लिए लोग सड़कों पर उतरेंगे, कोई नहीं निकल रहा। अब तो नेताओं ने भी जाना छोड़ दिया है। भाई किस हिसाब से आप जाकर के अपने आसपास, अपने मोहल्ले में, अपने लोगों के बीच जाकर के क्या मुंह दिखाएंगे? जेल से चलेगी सरकार। तो केजरीवाल को न सिर्फ लीगल सेटबैक लगा है, आम आदमी पार्टी के ऊपर एक नई क्राइसिस, लीडरशिप को लेकर के, ऑर्गेनाइजेशन को लेकर के। चीफ मिनिस्टर तो आप बदल देंगे, भाई मुखिया भी तो चाहिए होगा, सिर पे चुनाव है, तो कोई राष्ट्रीय जो कन्वेनर, संयोजक जो बनाते हैं ये लोग, जिस पद पे केजरीवाल है उसके लिए भी तो किसी आदमी को ढूंढना पड़ेगा, या Sunita Kejriwal मुख्यमंत्री भी रहेंगी, पार्टी भी हेड रहेंगी, ताकि वो वापस आए और फिर अपनी पत्नी को कहे साइड हटो अब हम। तो कई सारी मुसीबत है। तो लीगल बैटल तो हार ही चुका, पॉलिटिकल क्राइसिस अलग, और उससे बड़ी क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी, क्रेडिबिलिटी खत्म हो गई इसकी। और क्रेडिबिलिटी खत्म नहीं होने का उसका प्रमाण क्या है कि लोग बाहर नहीं आ रहे, आम लोग, कोई सिंपथी केजरीवाल के लिए अब नहीं बची है, क्योंकि जिस तरीके के खुलासे हुए, जिस तरीके से जानकारियां आ रही है कि कैसे कैसे हवाले के जरिए ये चुनाव में पैसे का इस्तेमाल कर रहा था, किस तरीके से इसने शराब नीति बनाई, सारा खुलासा हो गया। तो ये एक बहुत बड़ी मुसीबत में है और भारतीय जनता पार्टी उसकी इस्तीफे की मांग कर रही है, तो वो इस्तीफा तो उसको देना ही पड़ेगा, आज नहीं तो कल।
तो इस्तीफा देना पड़ेगा। इधर बीजेपी ने दिल्ली सरकार की मुश्किलें बढ़ा दी हैं, तो वहीं हिमाचल की कांग्रेस सरकार भी मुश्किल में दिख रही है। हिमाचल कांग्रेस के छह बागी विधायकों ने बीजेपी ज्वाइन कर ली है। इन छह बागी विधायकों को दिल्ली में केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने पार्टी मुख्यालय में पटका पहनाकर पार्टी में शामिल किया। इन बागी विधायकों ने हिमाचल में राज्यसभा चुनाव में क्रॉस वोटिंग की थी, जिसके बाद इन सभी छह विधायकों को स्पीकर ने निलंबित कर दिया था। जिसके बाद अब धर्मशाला से Sudhir Sharma, सुजानपुर से Rajinder Rana, लाहौल स्पीति से रवि ठाकुर और बड़सर से इंद्रदत्त लखनपाल, गंगरेट से चैतन्य शर्मा और कुटलहड़ से देवेंद्र कुमार भुट्टो अब बीजेपी में शामिल हो चुके हैं और इसके साथ ही तीन निर्दलीय भी बीजेपी में शामिल हो गए। सुक्खू सरकार जाएगी।
अब तो चली गई, अब बचना क्या है इसमें? अभी तो शुरुआत हुई और भी लोग अभी वहां बैठे हुए हैं।
और जो लोग पहले से ही विद्रोह का बिगुल जो फूंक रखा है उसका नाम तो इसमें ही नहीं। इसका मतलब ये है कि कांग्रेस पार्टी के बारे में क्या इमेज बन रही है। आपको लोग वोट देते हैं, मध्य प्रदेश में सरकार बन जाती है, आप पांच साल सरकार नहीं चला पाते हैं, पार्टी टूट जाती है, सरकार बदल जाती है। हिमाचल में लोगों ने आपको वोट दिया, आप सरकार नहीं चला सकते। और क्या कह रहे हैं ये लोग? ये लोग कह रहे हैं कि इस्तीफा हम इसलिए दे रहे हैं, हम इसलिए नाराज हैं क्योंकि जो वादे राहुल गांधी ने किए थे वो हम पूरा नहीं कर पा रहे हैं। हम किस मुंह से पब्लिक के बीच जाएं और ये कहें कि भाई हमने ये वादा किया था, हम इसको पूरा नहीं कर पाएंगे। तो ये तीन चार प्रॉब्लम कांग्रेस पार्टी के अंदर, एक कि आप जो वादा करते हैं उसको पूरा नहीं करते, दूसरी चीज जनता का विश्वास कांग्रेस पार्टी से इसलिए भेटेगा, भाई इन्हें वोट देने से क्या फायदा, इनको वोट दे दो, इनको चुनाव जिता दो, फिर भी ये सरकार नहीं चला पाते हैं। और सबसे बड़ी चीज ये गांधी परिवार कांग्रेस पार्टी के ऊपर जो इनकी पकड़ थी, जो गांधी परिवार का इकबाल था, वो क्षीण हो रहा है, मतलब डीके कर रहा है, खत्म हो रहा है। राहुल गांधी, प्रियंका वाड्रा सीधे सीधे तौर पे इस क्राइसिस के लिए जिम्मेदार है, क्योंकि उनकी ही जिद थी, वही चाह रहे थे कि किस तरीके से सारी काम को किया जाए, अंजाम दिया जाए। तो मुझे लग रहा है कि न सिर्फ सरकार जा रही है बल्कि गांधी परिवार की इज्जत भी वो मिट्टी में मिल रही है।
तो हिमाचल की सुक्खू सरकार संकट में है, संकट में तो पंजाब की भगवंत मान सरकार भी है। पंजाब के Sangrur में जहरीली शराब से मरने वालों का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। अब तक 21 लोगों की जान जा चुकी है, 5 लोगों ने आज दम तोड़ा है, जबकि 8 लोगों की जान 22 मार्च को चली गई थी। इस जहरीली शराब कांड में 40 मरीज अस्पताल में भर्ती थे। शराब कांड पर बीजेपी अध्यक्ष सुनील जाखड़ ने सीएम भगवंत मान पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री के गृह जिले में जहरीली शराब से 21 जानें जा चुकी हैं। सरकार की नाक के नीचे जहरीली शराब का अवैध गैरकानूनी धंधा फल फूल रहा है, जो आप सरकार की बड़ी नाकामयाबी है। खबरों की माने तो Sangrur में घर घर में शराब बनती है और ये 10-10 रुपए में बिकती है, जिससे मान सरकार पर विपक्ष हमलावर है। क्या करें कि दिल्ली में केजरीवाल जिस तरह से जेल में गए और अब पंजाब में जहरीली शराब कांड।
भाई जब भगवंत मान ही चीफ मिनिस्टर हैं तो शराब का धंधा तो चलेगा ही भाई, इसमें ही कोई डाउट है। Sangrur से ही आते हैं चीफ मिनिस्टर साहब, उनके होम डिस्ट्रिक्ट में ये हो रहा है। लेकिन बात मैं और कहता हूं, अगर 21 लोगों की मौत बिहार में नकली शराब पीने से हो जाए, यूपी में हो जाए, मध्य प्रदेश में हो जाए, कितना बवाल मच रहा होता, कितना बवाल मच रहा होता। आपने देखा कि किस तरीके से कंटिन्यूअस ब्रेकिंग न्यूज तो लाइव चल रहा था जब छपरा के अंदर बिहार में कुछ लोगों की मौत हुई थी नकली शराब से। किसी चैनल पे आपने इस खबर को देखा? नहीं दिखाएंगे। ये माल का कमाल है, एडवर्टीजमेंट, ये आम आदमी पार्टी का मीडिया मैनेजमेंट है, कोई नहीं बताएगा। नकली शराब का धंधा फल फूल रहा है चीफ मिनिस्टर के इलाके में, जिसका मतलब है कि सीधे सीधे वरद हस्त प्राप्त है। ये छोटे मोटे लोग काम नहीं करते। ड्रग्स का धंधा हो, नकली शराब का धंधा हो, प्रोस्टिट्यूशन का धंधा हो, जुए का धंधा हो, ये सब ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है। पॉलिटिकल सपोर्ट के बगैर ये सब धंधा किसी राज्य में एग्जिस्ट ही नहीं कर सकता। ये बेसिक चीज है। तो कहां ये केजरीवाल और उसके चट्टे बट्टे नशा मुक्त करेंगे? छह महीने सरकार दो, छह महीने में पंजाब को नशा मुक्त कर दूंगा, यही केजरीवाल कह रहा था। और वो कहां गया वो उड़ता पंजाब? बनाओ फिल्म अब, बहता पंजाब, मरता पंजाब नहीं बनाओगे ना। ये सब मीडिया को कैसे मैनेज किया जाता है वो नई नया इतिहास केजरीवाल लिख रहा है। टेलीविजन चैनल को जो है कम से कम इंट्रोस्पेक्शन करना चाहिए। पैसा ठीक है, लेकिन इतना भी मत गिरो कि लोगों का विश्वास, लोगों की यकीन जो है वो आपके ऊपर से उठ जाए।
तो पंजाब में आप सरकार फिलहाल बैकफुट पर है। बैकफुट पर तो महुआ मोइत्रा भी है। संसद में पैसे लेकर सवाल पूछने के मामले में महुआ की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं। सियासी गलियारों में कयास लग रहे हैं कि टीएमसी नेता जेल तक जा सकते हैं। दरअसल टीएमसी नेता महुआ मोइत्रा से जुड़े कई ठिकानों पर आज सीबीआई ने छापेमारी की। यह कार्रवाई पैसे लेकर सवाल पूछने से जुड़ी मामले से है और जांच एजेंसी ने कोलकाता समेत कई ठिकानों पर छापेमारी की। 21 मार्च को महुआ के खिलाफ सीबीआई ने रेगुलर केस भी दर्ज किया था। दिल्ली में यहाँ पर सीबीआई की एक टीम महुआ के पिता के दक्षिण कोलकाता के अलीपुर इलाके के फ्लैट पर भी पहुंची है। यानी जेल जाएंगी महुआ मोइत्रा।
महुआ मोइत्रा को जेल जाना ही चाहिए। क्यों अब तक नहीं गई है, ये एक बड़ा सवाल है। आप सांसद हैं, आपके ऊपर ज्यादा जिम्मेदारी है। कोई आम आदमी होता तो उसकी जिम्मेदारी कम होती है, तो उसके हिसाब से न्याय जो है थोड़ा सा उसके लिए थोड़ा सा दया भी रखता है। लेकिन जब आप सांसद हैं, देश विदेश में जाकर के हिंदुस्तान की डेमोक्रेसी और प्रजातंत्र के बारे में बड़ा बड़ा ज्ञान देते हैं, पार्लियामेंट में आपका एक्सेस है, आप सरकार के खिलाफ, प्रधानमंत्री के खिलाफ बयान देने का ताकत रखते हैं, तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी के मुताबिक ही आपके साथ न्याय होना चाहिए। जो शख्स अपने सीक्रेट लॉगिन आईडी और पासवर्ड किसी व्यापारी को दे दे और उससे पैसे ले, गिफ्ट्स ले, उससे मदद ले, वो होटलों का बिल उसके लिए भरे, तो ये तो सीधा सीधा घूस का मामला हो गया। अब तक ये क्यों बची हुई है, यही एक बड़ा सवाल है। एक सेकंड भी एजेंसियों को समय बर्बाद नहीं करना चाहिए, इनको एक एग्जाम्पल की तरह पेश करना चाहिए। ये सीबीआई की जिम्मेदारी है।
इन सभी खबरों पर सटीक विश्लेषण के लिए डॉक्टर साहब आपका धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital tv. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital tv को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।